तो इस वाले सवाल को देखो प्यारे बच्चों, कहता है कि कॉयल है जिसका resistance R placed in a magnetic field, मतलब एक हम लोग के पास, चलो एक मान लो कॉयल है, इस कॉयल के पास एक रेजिस्टेंस है आर और वो 400 ओम यहाँ से दिया हुआ है, is placed in a magnetic field, magnetic flux link with the coil. अगर इससे जो मैग्नेटिक फ्लक्स जो जुड़ा हुआ है, इस कॉयल से जो मैग्नेटिक फील्ड लाइनें जुड़ी हुई हैं वो टाइम के रिस्पेक्ट में फ्लक्चुएट कर रही है magnetic flux, that is 50 यहाँ से टी स्क्वायर प्लस फोर के हिसाब से फ्लक्चुएट कर रही हैं। तो इस कॉयल में दो सेकंड बाद कुल कितना करंट फ्लो होगा, तो अमाउंट ऑफ करंट इसमें पूछा जा रहा है, जब समय दो सेकंड बीत चुका होगा उस वक्त कितना होगा। तो देखो दो सेकंड बाद तुम्हें करंट निकालना है, तो दो सेकंड बाद तुम्हें वोल्टेज पता चल जाएगा, तो करंट पता चल जाएगा। तो जब फ्लक्स ये है तो E induce E M F is equal to D phi over D T होता है, तो इसका डेरिवेटिव लो लो D phi over D T, phi की वैल्यू यहाँ रख दो, that is fifty T square plus four. I hope कि इसका डेरिवेटिव सबको आता होगा, माइनस हंड्रेड यहाँ से टी और ये प्लस ज़ीरो, ठीक है ना, तो ये आ जाएगा minus hundred T induce E M F, ठीक है ना। इंड्यूस ई एम एफ जो है वो माइनस हंड्रेड, मतलब मॉड ले लो, मैग्नीट्यूड ले लो, तो ये हंड्रेड यहाँ से टी आ जाएगा मैग्नीट्यूड में। ये जो है induce E M F is equal to minus यहाँ से D phi over D T था। तो ये जो है इंड्यूस ई एम एफ, इतना मतलब इंड्यूस ई एम एफ, तो current is equal to induce E M F over resistance of the coil, तो इंड्यूस ई एम एफ अपान ये, this is the current is a function of time, ठीक ना। अब कितने टाइम बाद करंट चाहिए, तो दो सेकंड बाद चाहिए, तो यहाँ से करंट की वैल्यू हंड्रेड मल्टीप्लाइड बाई यहाँ से टू और रेजिस्टेंस यहाँ से फोर हंड्रेड दिया हुआ, दो जीरो से ये जीरो खत्म हो गया, दैट इज़ यहाँ से वन बाई टू आ गया, मतलब ज़ीरो पॉइंट फाइव एम्पियर यहाँ से करंट फ्लो हो रही होगी, दैट इज ए ऑप्शन सही है। Thank you.